तो बच्चों आप कैसे हैं? अभी meter को centimeter में कैसे बदलें स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। तो आप जानते हैं कि एक meter बराबर कितने centimeter रहता है? सौ centimeter रहता है। ठीक है, अब जैसे हमें दस meter को centimeter में बदलना है तो हम क्या करेंगे, दस के साथ गुणा करेंगे, जो आपका एक meter बराबर centimeter वैल्यू है। हमेशा ध्यान रखिए, हमेशा मैं बोलता हूँ जिस भी यूनिट को convert करना है, जैसे यहाँ meter को convert करना है तो meter को हम कैसे लिखते हैं, देखिए स्मॉल एम से लिखते हैं, centimeter को स्मॉल सी स्मॉल एम से लिखते हैं। Meter को convert करना है तो एक meter बराबर कितना centimeter होता है, यानी meter और centimeter में क्या रिलेशन है ये हमें पहले मालूम होना चाहिए। तो वहाँ से हमें क्या मिल गया, एक meter बराबर सौ centimeter मिल गया, यानी रिलेशन क्या मिल गया, एक meter बराबर सौ centimeter होता है। अब जैसे दस meter को बदलना है तो दस के साथ सौ का गुणा करेंगे तो meter से आपका किस में चला गया, centimeter में। या ऐसे समझिए, यहाँ पे दस से गुणा किया, एक गुणा दस कितना, दस हो गया, तो इस तरफ भी आपका दस से गुणा होगा। तो यहाँ meter है, यहाँ centimeter है, तो meter से centimeter वैल्यू मिल जाता है। तो दस meter बराबर कितना centimeter आ गया आपका, एक हज़ार centimeter आ गया।